हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel L W D job में। School teacher recruitment session दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए Neerja Modi school a global institution required की गई है टीचर्स की, जिसमें टीचिंग स्टाफ की भी vacancy निकाली गई है और नॉन टीचिंग स्टाफ की भी vacancy आई है। सभी राज्य के कैंडिडेट यहां पर अप्लाई कर पाएंगे यदि क्वालिफिकेशन को फुलफिल करते हैं। फ्रेशर भी जो है अप्लाई कर सकते हैं और जिनके पास एक्सपीरियंस है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे जो है vacancy आती है जहां पर केवल एक्सपीरियंस जो है अप्लाई कर पाते हैं, बट यहाँ पर दोनों ही एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो स्कूल की जो है main website Neerja Modi school, और स्कूल अगर आप देखना चाहते हैं तो ये जो है स्कूल का स्ट्रक्चर जो है आप लोगों को दिखेगा। काफ़ी बड़ा स्कूल है और काफ़ी अच्छा स्कूल है। ये देखिए, ये जो है इतना बड़ा स्कूल है, तो आप सोच सकते हैं कि यहाँ पर जो है एजुकेशन सैलरी जो है काफ़ी अच्छी जो है यहाँ पर मिलने वाली है। तो यहाँ पर vacancy के लिए जो है आपको क्या करना है, क्विक लिंक्स आपको नजर आ रहा है, इसके नीचे आप देखेंगे करियर विद अस, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। तो आप लोगों को जानकारी मिलेगी कि कौन कौन सी पोस्ट में कौन कौन से सब्जेक्ट की vacancy आई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Neerja Modi school a global institute required for session two thousand twenty four twenty five के लिए टीचर्स यहाँ पर रखे जाएंगे। टीचिंग पोजीशन की अगर हम बात करें तो पी जी टी में English, math, physics, chemistry, economics, business studies, accountancy, geography, history की vacancy है। कॉमर्स के स्टूडेंट्स की बहुत कम जो है vacancy देखने को मिलती है, तो यहाँ पर जो है बिल्कुल बिजनेस स्टडीज़, अकाउंटेंसी, इकोनॉमिक्स की vacancy निकाली गई है। इसके अलावा हिस्ट्री की है, मैथ, इंग्लिश एंड केमिस्ट्री की। यहाँ पर जो है योग्यता कही गई है पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए इन जो भी सब्जेक्ट में आप अप्लाई करना चाहते हैं। बी एड भी मांगा गया है और दो या तीन साल का अनुभव भी आपके पास होना चाहिए। T G T trained graduate teachers के लिए English, math, physics, chemistry, biology, history, geography, French and Sanskrit की vacancy है। योग्यता यहाँ पर ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन, बी एड होना चाहिए, दो या तीन साल का एक्सपीरियंस। प्राइमरी टीचर्स के लिए कोई भी अनुभव नहीं मांगा गया है, फ्रेशर यहाँ पर बिल्कुल एलिजिबल रहेंगे। देखिए फुल टाइम टीचर्स की ये vacancy है। इसके अलावा जो है यहाँ पर आप देखेंगे नीचे पार्ट टाइम टीचर्स की भी vacancy है, यानी ऐसे कैंडिडेट जो कि गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं और अपना कुछ समय अपने सब्जेक्ट को देना चाहते हैं, पढ़ाना जो है वो बहुत अच्छा होता है, इससे सब्जेक्ट की जो बारीकी है वो सभी चीज़ें आपको समझ में आती हैं, तो आप पढ़ा भी सकते हैं, अर्न करना चाहते हैं अर्न भी कर सकते हैं पार्ट टाइम टीचर्स के लिए। ये जो है ये सभी फुल टाइम टीचर्स की vacancy है। प्राइमरी टीचर्स में कोई भी अनुभव नहीं मांगा गया है। प्राइमरी टीचर्स में ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपके पास English, social science, science, math में है, बी एड भी मांगा गया है। प्री प्राइमरी टीचर्स के लिए जो है ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट में, किसी भी एनी सब्जेक्ट में, और आपके पास जो है एन टी टी या बी एड होना चाहिए। अभी जितने भी तीनों vacancy मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है पिछले वीडियोज़ में, जहाँ पर एक्सपीरियंस भी मांगा गया है और कहीं पर जो एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। तो देखिएगा प्राइमरी और या प्री प्राइमरी टीचर्स के लिए जो यहाँ हायर क्वालिफिकेशन जो है मांगी गई है। बाकी ट्वेल्थ और साथ में जो है डिग्री या डिप्लोमा वाले जा सकते हैं, बट यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर जो है या तो आपने ग्रेजुएशन की हो या पोस्ट ग्रेजुएशन की हो और एन टी टी या बी एड है तो ही प्री प्राइमरी टीचर्स के लिए जा सकते हैं, बी एड है तो ही प्राइमरी टीचर्स के लिए जा सकते हैं। नेक्स्ट जो है टीचर्स की अगर बात करें तो कंप्यूटर टीचर्स की vacancy है, जिसमें आप प्राइमरी, मिडल या सेकेंडरी क्लासेस को पढ़ाने का रहेगा। लाइब्रेरियन में आपके पास जो है बैचलर या मास्टर डिग्री होनी चाहिए लाइब्रेरी साइंस में और अनुभव भी चाहिए लाइब्रेरियन में। प्री प्राइमरी टीचर्स और प्राइमरी टीचर्स और कंप्यूटर टीचर के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। नेक्स्ट बिहेवियरल काउंसलर के लिए यहाँ पर अनुभव चाहिए। जो भी फ्रेश कैंडिडेट हैं, ग्रेजुएशन जिन्होंने की है या पोस्ट ग्रेजुएशन की है फिजिक्स में, इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल इंजीनियरिंग में या कंप्यूटर साइंस में, प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग के लिए जो है बिल्कुल यहाँ पर जा सकते हैं। यहाँ पर ऐसे कैंडिडेट को जो है प्रेफरेंस मिलेगी। मेरिटोरियस कैंडिडेट जो होंगे will be preferred. Teachers for artificial intelligence, design thinking, financial literacy, data science, ये भी vacancy है। नेक्स्ट ये फुल टाइम टीचर्स की हैं, ये सभी जो अभी आपको बताई हैं। पार्ट टाइम टीचर्स की भी है अगर आप किसी भी आ, sarkarinaukri की तैयारी कर रहे हैं और अगर आप चाहते हैं जैसे कि क्लास सिक्स टू टेंथ को आप पढ़ाना चाहते हैं इंग्लिश से या मैथ या सोशल स्टडीज़ या साइंस, तो देखिए यहाँ पर समय दिया है तीन से पाँच और साढ़े सात से साढ़े नौ, ये दो जो हैं समय दिए हैं अलग अलग। मानसरोवर कैंपस में आप जा सकते हैं, ये जयपुर की vacancy है। इलेवन ट्वेल्थ को अगर पढ़ाना चाहते हैं math, physics, chemistry, economics, business studies या अकाउंटेंसी, तो ये इस तरीके का रहेगा जैसे ट्यूशन आप करते हैं, तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा। सैलरी के साथ में जो है आप लोगों का सब्जेक्ट जो है उस पर भी कमांड काफ़ी अच्छी बन जाती है। जितना आप जो है स्टडी करते हैं, यदि आप बच्चों को पढ़ाते हैं तो वो आपके दिमाग में बिल्कुल फिट हो जाती हैं चीज़ें, ठीक है, तो ये अच्छा रहता है। दूसरा जो कैंपस है जिसमें वन टू टेन को पढ़ाने के लिए ढाई से पाँच बजे तक का समय है। English, math, science, S S T, French, Hindi, computer, robotic या टेक्नोलॉजी टीचर या प्राइमरी टीचर, सभी सब्जेक्ट की, यानी कि आप जो भी सब्जेक्ट हैं प्राइमरी टीचर्स में सभी सब्जेक्ट के लिए आप यहाँ पर जा सकते हैं। तो मुझे लगता है ये काफ़ी अच्छी जो है vacancy आई है, जहाँ पर full time teacher, part time teacher दोनों के लिए जो है यहाँ पर vacancy निकाली गई है। नेक्स्ट एक्टिविटी टीचर्स के लिए भी vacancy है, जिसमें म्यूज़िक की है, डांस है, art, yoga, primary sport teacher केवल फीमेल चाहिए। नॉन टीचिंग पोजीशन में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, junior accountant, office assistant male या फीमेल, जिसको नॉलेज होनी चाहिए अच्छी एम एस ऑफिस की, टेलीफोन ऑपरेटर की, स्टोर इंचार्ज की, हॉस्टल वार्डन मेल या फीमेल, ग्राफिक डिज़ाइनर। अभी जो है यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि कोई भी जो है पोस्ट रह गई है, यानी एक स्कूल में जितनी भी जो है पोस्ट होती हैं तो यहाँ पर सभी आ गई हैं। Neerja Modi school a global institute Jaipur में है ये स्कूल। अब लास्ट जो है अप्लाई कैसे करना है, तो apply with updated resume to, आप लोगों को अपना जो रिज्यूम है यदि आपने तैयार अभी तक नहीं किया है, क्योंकि कई vacancy ऐसी होती है जिसमें एक या दो दिन का ही समय देते हैं और आप लोगों को इंटरव्यू के लिए बुला लेते हैं, ठीक है। तो आप लोग तैयार कर लें जो भी फ्रेशर हैं। आप लोगों को अपना resume Neerja Modi school, Shipra path, Mansarovar, Jaipur, ये तो एड्रेस है। रिज्यूम आप लोगों को इस ईमेल पर भेज देना है। ये जो मैंने आप लोगों को अभी दिखाई थी vacancy के बारे में, जो मैं आप लोगों को पूरी जानकारी दे रही थी, ये न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि मेन वेबसाइट पर नहीं है, मेन वेबसाइट पर है, बट इतना क्लियरली जो है नहीं समझ में आ रहा था, तो इसीलिए आप लोगों को न्यूज़पेपर की कटिंग भी दिखाई गई। तो यहाँ पर करियर सेक्शन में भी जो है आप लोगों को दिखाई देगा, Neerja Modi school Jaipur invites application from suitably qualified and experienced teacher for the following opening. Current opening में teaching position pre primary, primary, T G T, P G T, P T I, non teaching position, ठीक है, सभी की vacancy यहाँ पर है, बट यहाँ पर जो है अच्छे तरीके से नहीं दिखाई दिया, तो इसीलिए आप लोगों को न्यूज़पेपर की कटिंग से भी बताया गया। तो अप्लाई जो है कैसे करना है, सब्जेक्ट आपने देख लिए हैं, पोस्ट आपने देख ली है, how to apply, तो यहाँ पर भी जो है आप लोगों के लिए ईमेल एड्रेस सबसे नीचे आप देखेंगे, बिल्कुल नीचे आप लेफ्ट साइड में देखें, email us at N M S Jaipur at the rate Yahoo dot com, ठीक है, इस पर आप लोगों को मेल कर देना है। यहाँ पर जो है अच्छे से समझ में आ रहा है कि कौन सा सब्जेक्ट है, कौन सी पोस्ट में एक्सपीरियंस भी जो है कितना मांगा गया है, फ्रेशर जो है कहाँ एलिजिबल है, पार्ट टाइम टीचर्स की जो vacancy है मेन वेबसाइट पर नहीं डाली गई है, ठीक है, तो इसीलिए आप लोगों को यह बताया गया है। तो इसे जो है अच्छे तरीके से देख लें और इसे जो है स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट भी जो है ले सकते हैं, ताकि आप दोबारा से देख सकें कि क्या क्या जो है क्वालिफिकेशन मांगी गई है किस किस पोस्ट के लिए। तो चलिए ऐसे ही vacancy के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you.